फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Oppo F25 Pro Android mobile phone में आप अपने Bluetooth की keeps stopping problem को सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके Bluetooth में keeps stopping की प्रॉब्लम आती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन का जो फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इस ऐप के अंदर आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। अगले पेज में आपको यहाँ पे सबसे ऊपर सबसे ऊपर ये इंस्टॉल्ड ऐप जो लिखा हुआ है इस पर टैप करना है, ठीक है। अब आपका ये वाला पेज रहेगा, इस पेज में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ना एक ऑप्शन मिल जाएगा Bluetooth का, मैं आपको दिखा देता हूँ ये वाला Bluetooth M I D I service, इसे आपको टैप करना है, ठीक है ना। तो आपका ये वाला पेज आएगा Bluetooth M I D I service का, इसमें आपको स्टोरेज का ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पर आपको जो है नीचे की साइड एक क्लियर कैच पे टैप करना है, ठीक है। तो आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। अब देखिए अगला काम करना क्या है, आपको बैक पेज पे जाना है, ठीक है। इसके भी बैक पेज पे जाना है आपको, जो है ना ये Bluetooth के इसी पेज के सबसे ऊपर आपको ये सिस्टम ऐप, सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करेंगे तो आपका ये पेज आएगा। इसमें आपको एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। आपका एक ये पेज आता है, इसमें स्टोरेज पे टैप करना है, तो आपका इस वाले पेज में नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना है क्या, आपको अपने फोन को ना एक बार रीस्टार्ट जरूर कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू कर लेना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर ये सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है। नीचे की साइड आपको सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना है क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। नीचे की साइड आपको ये ऑप्शन शो होता है erase all data factory reset. Factory reset पे टैप करना है तो आपको इस वाले पेज पे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। नीचे एक पेज आता है, इसमें आपको इरेज डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके Bluetooth की keeps stopping की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, इससे आपके Bluetooth की keeps stopping की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना।